हेलो गाइस, स्वागत है आप लोग का फिर से हमारे नए यूट्यूब चैनल डिसिप्लिन ट्रेडर पे। तो गाइस आज हम groww app से ऑप्शन चैन कैसे देखते हैं और ऑप्शन चैन के बेसिस पे कैसे ट्रेड करते हैं वो मैं आपको बताने वाला हूँ। और साथ ही साथ मैं आपको atm, otm और itm क्या होता है उसके बारे में भी थोड़ा सा जानकारी देने वाला हूँ इस वीडियो पे। तो गाइस देखिए हमारा ऑप्शन चैन कुछ इस टाइप से दिखता है। अब ये कैसे आएगा उसको हम थोड़ा सा देख लेते हैं। तो आपको बैक करना है। बैक करने के बाद गाइस देखिए ये आपका groww app का डैशबोर्ड है। आपको ये सामने पे इंडेक्स शो कर रहा है, इसी इंडेक्स पे आपको क्लिक करना है। ये निफ्टी फिफ्टी को मैंने क्लिक कर दिया, ठीक है। उसके बाद देखिए यहाँ पे आपको क्या शो कर रहा है, व्यू ऑप्शन चैन, बस इसी को आपको क्लिक कर देना है। ये आपका ऑप्शन चैन यहाँ आ जाएगा और हमारे निफ्टी फिफ्टी का ऑप्शन चैन कुछ इस प्रकार का दिख रहा है। तो गाइस अगर आप देखेंगे तो हमारा करंट प्राइस क्या चल रहा है, ये है हमारा करंट प्राइस 18,575 का। यही है गाइस हमारा ATM, एट दी मनी, ठीक है। और इसके ऊपर वाला जो प्राइस होगा वो होगा हमारा itm, इसको हम कहते हैं इन द मनी. और इसके नीचे वाला जो प्राइस रहता है उसको हम कहते हैं otm, out of the money. आप देखेंगे तो हमारा ये जो प्राइस है इसको हम कहते हैं स्ट्राइक प्राइस। और जैसे जैसे हम इन द मनी पे जा रहे हैं हमारा स्ट्राइक प्राइस कम हो रहा है। देखिए 18,550, 18,500, 18,450, 18,400। और जैसे जैसे हम ऊपर जा रहे हैं हमारा स्ट्राइक प्राइस कम हो रहा है, वैसे वैसे ही हमारा प्रीमियम जो है बढ़ रहा है। हम इसको कहते हैं प्रीमियम। छियालीस रुपया, नवासी रुपया, एक सौ छत्तीस रुपया और ऊपर बढ़ रहा है, ठीक है। उसी टाइप से हम जैसे जैसे नीचे आते जाएंगे वैसे वैसे हमारा स्ट्राइक प्राइस बढ़ते जाएगा और हमारा प्रीमियम कम होते जाएगा। ये जो चीज़ें हैं मैं आपको कॉल ऑप्शंस के लिए बता रहा हूँ, ठीक है। कॉल साइड के लिए हमारा जो atm होता है वो ऊपर साइड होता है और otm जो होता है वो नीचे के साइड होता है। उसी टाइप से हम पुट साइड का थोड़ा सा समझ जाते हैं। ये देखिए यहाँ पे कॉल लिखा हुआ भी है, ये पुट लिखा हुआ है। तो atm तो वही रहेगा, ठीक है। कॉल साइड के लिए क्या होता था, itm क्या होता था ऊपर वाला और otm नीचे होता था। इसका जस्ट अपोजिट हो जाएगा। ये हो जाएगा हमारा otm और ये हो जाएगा हमारा itm, ठीक है। पुट साइड के लिए इधर का हो जाएगा हमारा itm और इधर का हो जाएगा हमारा otm। अगर आप देखेंगे ये itm का हमारा प्राइस जो है वो क्या हो रहा है, बढ़ रहा है, और हमारा otm का हमारा प्राइस जो है पुट साइड का वो कम हो रहा है। तो आप ये समझ गए होंगे अभी तक फिलहाल कि अगर आप otm पे रहेंगे तो आपका प्रीमियम कम मिलेगा आपको, ठीक है। और अगर आप atm पे रहेंगे तो आपका एक लिमिटेड रहेगा, और अगर आप itm पे आएंगे तो आपका प्रीमियम बढ़ते जाएगा। ये पुट साइड के लिए हो गया। उसी टाइप से कॉल साइड के लिए देखिए itm बढ़ रहा है, है ना, और हमारा otm कम हो रहा है।
ये तो हो गया हमारा atm, otm, itm। अब बात आती है कि अब आपको कौन से प्रीमियम पे काम करना चाहिए। तो गाइस देखिए, आपको ऑलवेज ट्रेड करना होता है itm पे। आप कुछ भी पोजीशन बना रहे हो तो आपको itm पे ही ट्रेड करना है, चाहे आप कॉल साइड का बनाएं चाहे आप पुट साइड का बनाएं, आपको ऑलवेज ट्रेड करना है itm पे, ठीक है, ध्यान रखिएगा, क्योंकि itm पे हमारा प्रीमियम का वैल्यू तेज़ी से बढ़ता है क्योंकि हमारा डेल्टा का वैल्यू वहाँ ज़्यादा होता है। तो अगर आपको नहीं पता ये डेल्टा क्या होता है, वेगा, थीटा, गामा आपको नहीं पता, तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, हम इससे रिलेटेड वीडियोस बनाते रहते हैं। तो ये होता है बेसिकली atm, itm, otm, ठीक है। तो I hope आपको ये चीज़ें समझ आ गया होगा, और समझ आ गया तो आप हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर सकते हैं।